कूलिंग सिस्टम के बारे हम बढ़ेंगे कूलिंग हमारे वान के लिए बहुती मैध्ड़ पूर्ण होता है यह इंजन व ठंड़ा करने का काम करता है जैसे हमारे सेर्च चलाने के लिए हवा और पानी की जूर्थ होती है इसी प्रगार इंजन को भी कूलिंग की जूरत होती है कूलिंग सिस्टेम हमारे दो प्रगार को होता है एर कूलिंग और वाटर कूलिंग एक कूलिंग का प्रियोग हम दो पहिया वान में करते हैं और वाटर कूलिंग का प्रियोग हम चार पहिया वान और यह उससे बड़े वारनों में किया जाता है कूलिंग के कारिया कूलिंग के मुख्या तेन कारिय ताइगे यह इंजन से अत्रियत गर्मी को बार निकालता है इंजन के चलने के ताम माल को एक जैसर बनाय रखता है यह दिबा नवस्ता में तर्मशेट वाल के रखता ग्वारा जल्दी से घंडे इंजन अताब मार बढ़ाता है जो कूलिंग संग्लेशन के मारकों में लाया जाता है यही अपने कूलिंग सिष्टम के तेन मुख्या कारिया है है उसके बाद हाम्हें कोलीग होती है हमें कोलीग कि चैनल को ठंडा करने की दिए नहीं करेंगे तो हमारे गुमने वाले पाथ बहुत गरम हो जाएं इससे इंजै तो इनृट में आख मिला सबूसक्ति है इसलिए हमें और से लिए रहुत का प्रियोग किया कुलन्ट का प्रियोग करते हैं जो रिडियाटर के मात्यम से गरमी को बार निकालने का कालिया करता है इसके अंदर हम थर्मोसटेट वाल का प्रियोग करते हैं जो इंजन के टेंपरेचर को मेंटेन करने में भी साहिता करते है जो इस estado आपमान बढ़ जाता है तो यह थर्मो स्टेट वाल अपनी ओपन हो जाती है जो इंजन को ठंडा करने में साहिता करती है